Hello friends, I welcome you on this tutorial video. और आज इस वीडियो में आपको इलेक्ट्रिक पोटेंशियल निकालना सिखाऊँगा। अगर हमारे पास एक uniform line of positive charge है तो उस लाइन से परपेंडिकुलर बाइसेक्टर पे किसी डिस्टेंस पर अगर हमें पोटेंशियल निकालना है तो वो कैसे निकाला जाए, उसका डेरिवेशन हम आज इस वीडियो में देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सो, गिवन है हमारे पास एक यूनिफॉर्म लाइन जो कि पॉजिटिवली चार्ज्ड है और इसका जो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर वाली लाइन है उस लाइन पर हम किसी पॉइंट P पर जो पोटेंशियल निकालेंगे इस लाइन के कारण उस पॉइंट P पर। सो, पूरी लाइन की जो लेंथ है वो कैपिटल L के बराबर है। सो, हमने इसे परपेंडिकुलर बाइसेक्टर वाली लाइन पे निकाल रहे हैं तो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर के ऊपर वाली जो लेंथ होगी वो हो जाएगी L बाई टू और जो नीचे वाली लेंथ है वो भी हो जाएगी L बाई टू। अब पोटेंशियल निकालने के लिए हम क्या करते हैं, एक डिफरेंशियल एलिमेंट कंसिडर करते हैं dz लेंथ का और उसको अपन यहाँ ओरिजिन बोल देते हैं, ओरिजिन से ऊपर z डिस्टेंस पे। और साथ में हमें यहाँ पर इसकी लाइन चार्ज डेंसिटी वो भी गिवन है, जिसे लीनियर चार्ज डेंसिटी भी बोला जाता है। सो लीनियर चार्ज डेंसिटी ये लैम्डा हमें गिवन है। तो इस dz जो लेंथ है उसमें जो चार्ज होगा dq वो बराबर हो जाएगा dq equals to lambda times dz। और O पॉइंट से P पॉइंट तक का जो डिस्टेंस है उसे हम स्मॉल y ले रहे हैं। इस हिसाब से dz का इस P पॉइंट से जो डिस्टेंस होगा वो हो जाएगा under root of z square plus y square. अब सबसे पहले हम इस dz लेंथ में जितना चार्ज है उसके कारण जो पोटेंशियल होगा इस पॉइंट P पर वो पहले निकालेंगे और वो निकालने के लिए हम फॉर्मूला यूज करेंगे V equals to one by four pi epsilon Q by R. Okay, so इस dz लेंथ के कारण जो पोटेंशियल होगा उसे हम मान लेते हैं dV और वो बराबर होगा वन बाय फोर पाई एप्सिलॉन और जो चार्ज है dz में वो मान लिया हमने dq अपॉन जो डिस्टेंस है इस dz लेंथ का इस पॉइंट P से वो है under root of z square plus y square.
डी क्यू की वैल्यू हम यहाँ पर सब्सटीट्यूट कर दें, सो डी वी हो जाएगा one by four pi epsilon lambda d z upon under root of z square plus y square. अब जो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल होता है वो एक स्केलर क्वांटिटी होती है, तो यहाँ पर हमें डायरेक्शन का कोई भी टंटा नहीं है, तो सिंपली हम यहाँ पर इंटीग्रेट करके अब आगे प्रोसीड कर सकते हैं। ओके, सो टोटल पोटेंशियल निकालना है तो हमें dv को इंटीग्रेट करना पड़ेगा, मतलब integration of one by four pi epsilon naught lambda d z upon under root of z square plus y square. अब z के टर्म्स में हमें इंटीग्रेट करना है तो लिमिट भी हमें z की पुट करनी पड़ेगी। सो ओरिजिन से ऊपर कितना ऊपर तक जाएगा एल बाई टू डिस्टेंस, और ओरिजिन से नीचे कितना जाएगा वो एल बाई टू। तो ऊपर का बताने के लिए हम एल बाई टू यूज करेंगे और नीचे का बताने के लिए minus L by two. Okay, so limit क्या हो जाएगी माइनस एल बाई टू से प्लस एल बाई टू तक की। So V is equals to, अब यहाँ पर जो कांस्टेंट है उसे हम बाहर निकाल देते हैं, जैसे one by four pi epsilon naught ये कांस्टेंट है और लेमडा कांस्टेंट है, तो उसे हम इंटीग्रेशन से बाहर निकाल देंगे, अंदर बचेगा integration of d z by under root of z square plus y square, lower limit minus lambda by two, upper limit lambda by two. अब यहाँ पर इस इंटीग्रल को निकालने के लिए हम ये इंटीग्रेशन का फॉर्मूला यूज करेंगे। Okay, integral d z upon under root of z square plus y square ये बराबर होता है L N of z plus under root of z square plus y square. Okay, so v हो जाएगा lambda by four pi epsilon naught L N of z plus under root of z square plus y square, और यहाँ पर जो अपर लिमिट है वो है लेमडा, अ, एल बाई टू और लोअर लिमिट है minus L by two. Limit put करेंगे तो हमें यहाँ पर मिलेगा ये, और हमें अच्छी तरह से पता है L N A minus L N B, natural log of A minus natural log of B, ये बराबर होता है natural log of A by B. So इस आइडेंटिटी का यूज करें, सो जो पोटेंशियल है वो हो जाएगा lambda by four pi epsilon naught L N of L by two plus under root of L square by four plus y square upon minus L by two plus under root of L square by four plus y square. So ये इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का हमने डेरिवेशन देखा है and I hope that this video will be helpful for you all. और आपको वीडियो पसंद आया तो आप उसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करें ताकि जैसे ही नया वीडियो अपलोड होए आपको तुरंत उसकी इन्फॉर्मेशन मिल जाए। Thank you so much, thank you for watching.